आप अपने वारे में बताएं मैं श्याम प्रकास नेवल हेड़ पार्टर में एज शीनर रॉट्समन काम करता हूं बेसिकली अभी हम देल्ली में हैं और पीछे से हरियाना से विलोंग करते हैं तो यह जो बाबा साथ से आपको सिक्षा प्रात हुई है उसके कितने लाव आप को मिले पुछो तो मेरे पिताजी तो अपना जमीदारा करते थे और घर में मेरे ही सबसे चोटे थे उन्होंने उर्दु में पढ़ाई की और बाबा साथ का नाम तो हमने यहां दिल्ली माने के बाद कुस्छ थोड़ा बहुत सुना सभी कुछो तो पहले हमारे हां रूरल आप पुराने जमीदार रहे हैं बाबा साब की आवा जाने से पहले और आपके पिताजी पहले से पढ़े लिखे हैं यह पर अधिक्तर जो भारत के लोग हैं उनका परिवार पढ़े लेखी लोग को नहीं आता है अम्बीटगर को यहां जानने के बाद में आपको कैसा महसुस गूआ और क्या अंतर महसुस किया आपने जो बाबा साहब ने हमें जो दिख्षा दी और जो हमने सुना यह हमारे समाज के लिए बहुत ही बड़ी बात है उन्हीं की उन्होंने जो बतलब जो सब कुछ बताया अ पुछो तो यही बाबा साहब की ही देन है जो हम अब परकतिशील है बाबा साहब ने एक धंब दिया और यह बताया था कि भारत का अपना धंब है किसी बिदेशी धर्तिगार यह दंब नहीं है जो बुद्ध का धंब बताया उसके वारे में बच्चे क्या समझते हैं आज इस तरफ जो भी आएगा वो आगे तरकी ही करेगा और है भी सही बिल्कुल और मैं भी गया हूँ इसमें जो अरियाना बहुत पुराना धंब का छेत्र रहा है अगर आप देखें तो उसमें यम्नानगर के अंदर बहुत बड़े-बड़े स्तूफ हैं जो कमास पूरे वहा हां अन्दर हिसार है उसके अंदर बिल रही है जो आपका अग्रोह है उसके अंदर भगवान-बुद की आसारे अपसेश ए उनkim के प्यारों के और हरियाना का जो पूरा नाम से सविक उप्टे कर दंब में अपासे लोग पहना पहूंआ कर थे कुछ लोग जो है इस बारे में सचेत हैं बाकी तो बीच में कुछ ऐसा वो आया जो हर्याना का कुछ सी एरिया ऐसा भी जो रास्थान से लगता हूं वहां इतने उत्षिक्षा प्राप्त लोग भी नहीं है और दूसरा यह आप मानते हैं कि हर्याने के लोग सीधे सचे लोग हैं जो क्याम सचाई का प्रण करते हैं जी हां और यह गुण पांच सील के गुणों में से आता है जो बुद्ध ने दिये जो पूरी दुनिया में चलते हैं जी आनका रहे आपको जी हां चलिए कुछ कहना चाहेंगे हर्याने के लोगों को मैं यहीं कहूंगा कि वह अपने बुद्ध रमकी या बाबा साम ने जो शिक्षा दी है हमारे लोग उस तरफ ज्यादा ज्यादा आएं और अच्छी शिक्षा और अच्छा आगे तरकी करें धन्यवाद मारे ऴसे शिक्षा रिक्षा मशवादा ज्यादा कर दो मेंगे तरकी करें बुद्द को